कि हरे किश्मा दोस्तो नहीं कैसे हैं ऑफ कोजब घुली हूंझे हुझे हों भी स्केवां होंगे ऑर आपको भूली की बहुत शुम्हाम नहीं है और ये मेरा प्र हजबंड वीटा है ये मेरे सब súper मिना ररह रहे हैं हैं है हैपी होली पहन पहने हैं आप सब को हैपी होली यह लिदी आप धी रंग लगाईं एप बरागी है अज आज हमारी साधी की सालगिरा अट इसको प्राने कपड़ मुत पेहने हैं इस तरह से उर अभी मिलाऊंगी तो अधिक भॉझब को इस दिखा तो पूर में जिखाटी पै कि आपनाओंगे आज मैं बनांगी इस नए तउपा मोंन में «कोपमॉँ आप नाद के करेड के लिए लांगी और एक अनौ सब्रक में सब्सेर्ट लें रखें वाली इसमund यि इस नेलिए देखेंक लेक्ट के फ्रेस कोकड़े में चत्क्राइब से पहसं बीदर करें मेरे साथ बढ़े रहीएगा आज मैं बना रही हूं और यह हारी मिल्च इसके वे अबनाऊंगी अज रखाएंगे और दाइबलए इस बढ़ा से अगर आधों यह बोग लगा ने के लिए यह एक चमच धनिया आदी कंद नमक औ। अधिजियमंटि एक पामचूर की अवाय किया मिला लोगी तो इस तरह से झाइना आमचूर लाल मिर्च नमक लुछ नमक सब्छाइने मिला लिया इसमें और मैं क्या करूंगी इनको मिर्चों को बीच में से कट लगा लोगी इनको ऐसे अइसे हम ऐसे चीरा लगा लेंगे इस तरह से इस तरह से चीरा लगा लेंगे मिर्च का कि अब चला पूर्च में ऐसी लगा लूँगी यह सीदिव मैं अपने हजबन के लिए बना रही हूं यह उनको ज्यादा पसंद है मिर्च की और मेरे बच्चों को तो मिर्च की पसंद नहीं है पकोडियां उन्तों पर यह सिंपली में बना के खिलाऊंगी अब मैं क्या करूंगी इन में भढ़ दूंगी मसाला यह देखे इस तरह से और यह जो है बनके जो है पकोडियां होच जादा टेस्टी होंगी कि देखिए कि इस तरह से कि मैं यह सब में मसाला बढ़ गूंगी ऐसे और यह जो वाली में चोटिया ना फैंड यह जो इन में जो है बिल्कुल भी टीकी नहीं होती है यह इसलिए इनकी पकोडियां गोसी जादा स्वाधित लगती हैं यह इस तरह से मैं इसमें लादू ही सारा मसाला बस अब यह थोड़ा सा मसाला इसमें से और मैं 2-3 कश पकोडियां बार में बनाऊंगी फिलाल मैं यह बना रही हैं यह लो फ्रैंड आये खाए यह पकोड़ियां गोवी की आलू की प्याज की चट्मी यह ग्रीन सोस यह रैड सोस यह लीजिए फ्रेंड आईए खाईए और टेस्ट करके बताईए कि कैसे बनी हैं और यह मूह मीठा कीजिए आप गुंजिया हैं वह हैं बालुशाई हैं तो फ्रेंड आप सब को होली की ब उसको है वह मेंने खाली में भी रही हैं ह। मिर्श की पकोड़ी होंकि निसाद सब्सक्राइब करीं बिल्कुल संपल तरीके से करीं हमने आज क्या-क्या खाना खाया क्या-क्या और लैंचमें वह क्या नहीं ने खाया वह समय नहीं आपके साथ शेर किया través तो फ्रेंड आपको ये मेरी छोटी सी वीडियो कैसे लगी, उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी, अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी पसंद आई हो, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और मेरे चैनल क करें सब्सक्राइब तो फ्रैंड मैं मिलती हूं आपसे अगली वीडियो में कोई अच्छी सी वीडियो लेकर आपके लिए कोई अच्छी सी रैसी पिलेकर तो तब तक के लिए फ्रैंड रादे रादे